नमस्कार दोस्तों, मैं हूं manoj rai। आज हम बात करेंगे इन्फ्लुएंजा यानी वातश्लेष्मिक ज्वर का आयुर्वेदिक समाधान क्या है, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी देंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो इन्फ्लुएंजा के बारे में। यह ज्वर थूक, कफ, नाक श्लेष्मा, मल आदि के प्रभाव से बढ़ता है। यह रोग सर्दी गर्मी के कारण बहुत जल्दी फैलता है। अधिक थकावट, परिश्रम करने के बाद ठंडा पानी पीने, दूषित भोजन करने, दूषित वातावरण में निवास करने आदि से यह उत्पन्न होता है। इन्फ्लुएंजा एक प्रकार का संक्रमण है जो इन्फ्लुएंजा वायरस की विभिन्न किस्मों से होता है, जिसमें influenza A H one N one two zero zero nine virus यानी मानव सुअर इन्फ्लुएंजा वायरस शामिल है। इसमें फेफड़ों के उपद्रवों की आशंका अधिक होती है। यह रोग महामारी के रूप में फैलता है, इसे फ्लू भी कहा जाता है। यह एक संक्रामक रोग है जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को हो, हो जाता है। यह रोग तीसरे, चौथे या सातवें दिन उतर जाता है, परंतु बुखार उतर जाने और रोग कम हो जाने के बाद कमजोरी बहुत अधिक हो जाती है। इसके अलावा हृदय की धड़कन बढ़ जाती है, मानसिक दुर्बलता तथा अशांति का दौर लगभग दो सप्ताह तक बना रहता है। इसके लक्षण क्या है? रोगी बहुत कमजोर हो जाता है, शरीर में तेज दर्द होता है, आंख, सिर आदि में असहनीय दर्द होता है। देखते देखते बुखार एक सौ तीन से एक सौ चार डिग्री तक पहुंच जाता है। रोगी को बार बार प्यास लगती है, मूत्र की मात्रा कम हो जाती है, जीभ मैली हो जाती है, आंखों में लाली, नाक से पानी बहना, खांसी, बदबूदार श्वास आदि लक्षण दिखते हैं। कभी-कभी गले में सूजन हो जाती है। शरीर में दर्द रहने के कारण रोगी बेचैन रहता है। नींद बड़ी कठिनाई से आती है, जबकि रोगी की आंखें नींद के लिए झुकती रहती हैं। रोगी को मांसपेशियों में दर्द, नाक बहने, थकान, दस्त और उल्टी की शिकायत भी हो सकती है। रोग में आमतौर से दो से सात दिन में सुधार होता है, लेकिन इससे गंभीर जटिलताएं भी पैदा होती हैं। इसकी सावधानी है बुखार, नाक बहने, गले में खराश और खांसी जैसे लक्षण बने रहते हैं तो तुरंत चिकित्सक की सलाह लेनी चाहिए। रोगी को अधिक से अधिक आराम करना चाहिए, अधिक पानी पीना चाहिए। आयुर्वेदिक उपचार में चार तुलसी पत्र, चार दाने काली मिर्च, दो लौंग, थोड़ा सा बनस बनफसा और एक गांठ अदरक, इन सब का काढ़ा बनाकर दिन में चार बार पिएं। तलवे, माथे तथा छाती पर देसी घी मलें।
शहद में एक चुटकी पीपल का चूर्ण मिलाकर खाएं। तुलसी, काली मिर्च और पटोल का काढ़ा फ्लू में रामबाण की तरह काम करता है। 10 ग्राम हल्दी का चूर्ण और 10 ग्राम अजवाइन, दो इलायची और एक चुटकी काला नमक लेकर एक कप पानी में काढ़ा बनाकर सेवन कर सकते हैं। एक चम्मच पिसी सौंठ में चार दाने काली मिर्च का चूर्ण मिलाकर ताज़े पानी से सेवन कर सकते हैं। एक कप गाय के दूध में एक चम्मच पिसी हुई हल्दी घोलकर पी जाएं। गुड़ एवं काले तिल के लड्डू खाने से फ्लू में काफ़ी लाभ होता है। तुलसी, मुलेठी, चिरायता, सौंठ, कटेरी की जड़, काली मिर्च और अदरक संभाग लेकर काढ़ा बनाकर रात को सोने से पहले पिएं। इन सभी नुस्खों में से कोई दो तीन नुस्खे आप प्रयोग कर सकते हैं। सबसे पहले रोगी को गर्म कमरे में आरामदायक बिस्तर पर लेटाएं, उसे ठंडी हवा तथा ठंडे पदार्थों से बचाएं। नाश्ते में दूध, चाय, कॉफ़ी, मौसमी का रस, पपीते का रस आदि दें। दोपहर में के भोजन में गेहूं की चपाती और मूंग की दाल दें। सख्त तथा देर से पचने वाले पदार्थों का सेवन ना कराएं। यदि रोगी का मन ना लगता हो तो उसे टहलाने के लिए ले जाएं, किंतु इस बात का ध्यान रखें कि उसे थकान ना हो। इसकी रोकथाम कैसी करनी चाहिए? हाथ साफ रखें, यहाँ वहाँ ना थूकें, छींकते या खांसते समय नाक और मुंह के स्राव को टिश्यू पेपर से साफ करें और टिश्यू पेपर को ढक्कन वाले कूड़ेदान में फेंकें। अगर हाथ श्वास नलिका के स्राव से गंदे हो जाएं तो एंटीसेप्टिक घोल या डिटॉल से तुरंत धो लें। जब इन्फ्लुएंजा फैल रहा हो तो हवादार स्थान पर रहें और भीड़ भरे स्थान पर जाने से बचें। आयुर्वेदिक चिकित्सा में त्रिभुवन कीर्ति रस दो दो गोली सुबह शाम दूध से लें और भी लक्ष्मी विलास रस की दो दो गोली सुबह शाम दूध से लें। और आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।